मैं अभी टीवी चैनल्स देख रहा था, स्वाभाविक रूप से बहुत सारे महत्वपूर्ण विषयों में अभी टीवी चैनल्स में न्यूज चल रहा है, किंतु जिस विषय का खुलासा आज हम कर रहे हैं यह विषय अपने आप में बहुत ही गंभीर है, दिल को दहला देने वाला है। एक मासूम महिला के साथ, एक मासूम लड़की के साथ उड़ीसा के कलाहांडी जिले में जिस प्रकार का वर्ताव हुआ, जिस प्रकार से उसकी हत्या हुई, निर्ममता के साथ उसके शरीर को टुकड़ों में काट दिया गया, हमारा ये मानना है कि यह विषय नेशनल नैरेटिव में आना चाहिए। राष्ट्र को इस ग्रूसम ब्रूटल मर्डर के विषय में पता होना चाहिए। मैं भी उड़ीसा का हूं, कभी-कभी तकलीफ होता है कि अन्य राज्यों के विषय गंभीरतापूर्वक चर्चा में आती है, किंतु जब उड़ीसा का विषय और नारी अत्याचार का विषय जो उड़ीसा में हो रहा है वो विषय मुख्य मीडिया के धारा में नहीं आता तो मन द्रवित होता है, विचलित होता है। और इसीलिए आज भारतीय जनता पार्टी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ममिता मेहर के लिए न्याय की गुहार करने वाली है। आप सभी ने कुछ दिनों से सोशल मीडिया में देखा होगा, जस्टिस फॉर ममिता मेहर नामक एक हैशटैग भी चल रहा है और देश विदेश से लोग इस बालिका के साथ जो आज हमारे बीच नहीं है उसके साथ खड़े हैं। ममिता मेहर 24 वर्ष की थी। ममिता मेहर एक टीचर थी, एक अध्यापिका थी। जिस स्कूल में वो अध्यापिका थी उस स्कूल का नाम सनशाइन इंग्लिश मीडियम स्कूल, और उस स्कूल के साथ उसी एडमिनिस्ट्रेशन का जुड़ा हुआ एक महालिंग कॉलेज, यह पूरा एक प्रांगण में था। यह उड़ीसा के कलाहांडी जिले में स्थित है, मौजूद है। 8 अक्टूबर से ममिता लापता थी और जब पूरे मामले को सामने लाया गया तो मालूम पड़ा कि उसकी हत्या हो चुकी है और कुछ दिनों पहले, 3-4 दिन पहले, उसकी डिकम्पोज्ड बॉडी पार्ट्स, उसके शरीर के कटे हुए अंग मिले हैं। उसकी डीएनए जांच हो रही है। ममिता मेहर के साथ क्या हुआ? ममिता मेहर के सनशाइन इंग्लिश मीडियम स्कूल के जो एडमिनिस्ट्रेटर थे उनका नाम गोविंद साहू है। पूरा विषय सामने जब आया तो मालूम।